टॉप वेस्ट गेमिक स्मार्टफुन अगर आपको गेमिक स्मार्टफुन चाहिए गेम्रेइन स्मार्टफुन चाहिए दो आपको स्मार्टफुन बताउंगा सबसे पहले बात क misforn की मतलग बात करते हैं उस्मार्टफून थि आपका कभी अगर कब dynamically 35 000 से अगर आपका Samsung Galaxy F62 से ठीक है इन में प्रोचेस्टर दोनों में आपको तगड़ा देखने को मिल जाता है बैंटरी लाफ आपको 7000 एमेज की दोनों में मिल जाएगी मतलों आपके दो दिन तो नॉर्मली निकल जाएंगे सॉरि जितनी भी आपने हाड कोर गेमिंग करना ह्या मुल्ली डासकन करने कुछ भी करना जाता है क्यामरा क्वाल्टी दोनों की अन पर देखने को मिल जाते है एंड ये पच्चीस हजार से नीचे दोनों स्मार्टफून देखने को मिल जाते है तो आप देख लेना अगर आपको Samsung Galaxy F62 से ही लगता है भी आप उसके और जा सकते हो अगर आपको Samsung Galaxy M51 से ही लगता है आप इस smartphone के और भी जा सकते हो लेकिन अगर मेरा बज़ेट 25,000 से नीचे होता और मुझे non-channel smartphone चाहिए होता है तो भई मैं जाता है Samsung Galaxy M51 कर विकर उसका color उस देखने करो मिल जाता तो भी अगर आप लेना चाहते हो अप ले सकते हो अगर आपनी सिर्थ देखना है तो देख भी सकते हो दोनों में आपको 120 डिफ्रेशर के साथ डिस्प्ले देखने को मिल जाते हैं लेकिन जो MI10i है वो आपको 5G देखने को मिलता है लेकिन जो Redmi Note 10 Pro Max है वो आपको 5G नहीं देखने को मिलता है इस चीज को आप ध्यान में रखना प्रसेसर दोनों में तगड़ा मिल जाता है स्नैप्डेगन के आपको प्रसेसर देखने को मिल गा है दोनों ही एट नैनो मिटे टिकनोलीजी के साथ बेज़ ज्यादा डिफ्रेंस नहीं देखने को मिल गा अगर आपने हाड़ कोर गीमिंग करनी है आप इजली नॉनों स्मार्टफोन पे कर सकते हो कैमरा क्वाल्टी दोन के साथ आता है जो MI10i है वो IPS LCD के साथ देखने को मिलता है तो यह इनका कंपेरिजन है तो एक बार मैं आपको फिर से रिपीट कर देता हूं अगर आपको समझ में नहीं आया तो MI10i जो है वो आपको 5G देखने को मिल जाता है लेकिन जो Redmi Note 10 Pro Max है वो आपको 5G तो नहीं सकते हैं अगर आपको 5G से फरक वगारा नहीं पड़ता आपको अच्छी डिस्प्ले चाहिए आपको फिफिफ्टी रेटिंग चाहिए तो आपके लिए पर फेट ही लो सकता है Redmi Note 10 Pro Max आप चाह सकते हैं दोनों का डिजाइन कर लोक वगारा बहुत ही जादा अपर है तो डिखने को मिल जाएंगे मैं बात करना रियल मी एक सेवन की एड मैं बात करनों रियल में एक्स स्परक जूम की यह 이건 realme X7 इइनकी नहीं देखने को मिलता है लेकिन 120 रिफ्रेश्र के साथ देखने को मिलती है प्रोसाइसर दोनों में तगड़ा है जो की 7 अनुमेटर टेक्नालिजी के साथ बेस जाए जो व्यल्मी नहीं देखने को मिलता है बैंटरी लाइफ पर ही थोड़ी सी देखने को मिलगी दोनों स्मार्टफून सब्सवाइब पच्छेस लार से कम है आपको रियलमी का ही स्मार्टफून चाहिए तो आप देख लेना अगर आपको फ्लेग्शिप परसेसर चाहिए आपके लिए बैस X3 Super Zoom Plus उसका कैमरा भी बहुत आता सही है अगर आपको एक न्या फून चाहिए रियलमी के और से एंडर 5G स्मार्ट फून चाहिए एंडर 5G स्मार्ट फून चाहिए तो आपके लिए बैस दिली हो सकता है रियलमी X7 आप इस स्मार्ट फून के और जा सकते हो जा फिर आप रियलमी X3 Super Zoom के और जाना चाहते हो आप उसके और भी जा सकते हो तो दोनु के दिस्क्किपशियल में डिए हुए अगर आप ने चाहिए उडर्युक से और चाहिए वह बैत कर सकते होर अँग बात करते हो या से यलगत है अне V20 तो आप इस smartphone के और जा सकते हो, slim and stylish design तो मिल जाता है, प्लस इसके color वगर आप बहुत ही ज़्यादा प्यारे देखने को मिलता है, rainbow share में एक आपको color देखने को मिलगा, अगर आप लेना जाते हैं, तो भई वो ले ले लेना, minus part की बात करो, आपको 5G smartphone तो नहीं देखने को म रखता है, आगे बात करते है, number one, number one की बात करो, number one पर यार मैंने फिर से रखे हैं, दो smartphone, अगर आपको different design चाहिए, color वगर आपको matter करते हैं, उसके साथ साथ आपको flagship processor चाहिए, hardware gaming करने है, high setting पर gaming करने है, multi-tasking करने है, camera भी अच्छा चाहिए, design local आप पर चाहिए, आपके आएंगे, यार अगर आपका budget 25,000 है, तो सबसे पहले बात करते है, IQ 003 के, अगर इस smartphone की बात कुरूं, सबसे पहले आपको 5G smartphone बेल जाता, super AMOLED HDI 10 plus देखने को मिलेगे, display जो की gorilla glass 6 की production के साथ देखने को मिलते है, flagship processor मिल जागा, जो की 7 nanometer technology के साथ, बेस तीन colors में ये smartphone आता तो आप देख लेना, अगर आपने smartphone के और जाना, आप जा सकते हो, आगे बात करते है, number one की, number one पर आता है, LG G8X, अगर इस smartphone की बात को आपको dual display देखने को मिल जाता है, 25,000 के budget वेज़े में आपको ये smartphone मिल जागा, पहले इसका price 30,000 था, 30,000 के budget वेज़े में मिलता है, ले आपको processor देखने को मिल जाता है, जो की बहुत ही तगड़ा, hardcore gaming करने है, easily normally कर सकते हो, 6GB RAM के साथ देखने को मिल जागा, इसकी display quality बहुत ज़्यादा पर आपको मिल जाती, because आपको OLED display देखने को मिल जाती, इसके specification बहुत है, आपको IP68 water and dust resistant rating भी मिल जाती, मतलब waterproof smartphone है, यार तो मतलब यार, इतने price नहीं, मतलब 25,000 के budget range में, आपको waterproof smartphone मिल जाना, IP68 rating मिल जाना, dual display मिल जाना, अच्छी selfie, अच्छा processor, तगड़ा processor मिल जाना, वो चीज सच में matter करती है, तो भई, अगर आपको gaming के लिए चाहिए, selfie के लिए चाहिए, video recording के लिए चाहिए, प्लस भई, अगर आपको waterproof smartphone चाहिए, LG G8X आपके लिए perfect deal हो सकता है, buying के link में in description box में दिया हूँ, अगर आपने चाहूड करना है, आप चाहूड कर सकता हो, अगर आपने purchase करना है, आप purchase भी कर सकते हो, 25,000 के budget range में, तो यार, अभी मैंने आपको इतने smartphone बता दिये, Samsung के smartphone बता दिये, MI क बता दिये, MIK भी बता दिये, Vivo भी बता दिया, उसके बाद भी मैंने आपको IQ3 भी बता दिया, LG का smartphone बही बता दिये, इनमें से जो भी आप लेना चाहिए, आप ले सकते हो, आप ले सकते हो, आप ले सकते हो, आपने पाएं के link में in description box में दिये, अगर आपने deeply को भी चाह description box में दिखते हो, मिल जागा सुचाओ करना, मिलते नाक्स्त वीडियो में वीडियो के साथ, थेंक यू